जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल travel with chandan की फिर से एक नई वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में हम dhanbad शहर के बारे में जानने वाले हैं। dhanbad jharkhand का एक ऐसा जिला जो कि पूरे भारत ही नहीं बल्कि पूरे विश्व भर में अपने माइनिंग्स और अपने कोयले खदानों की वजह से जाना जाता है। छोटा नागपुर के पठार में बसा एक ऐसा शहर जहां पर देश की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय परियोजना दामोदर नदी घाटी निगम की शुरुआत हुई थी। एक ऐसा जिला जो कि अपने कोयले उत्पादन की वजह से भारत के अर्थव्यवस्था की रीढ़ मानी जाती है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड इसी तरह travel से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए चलते हैं dhanbad शहर के एक शानदार सफ़र में। dhanbad jharkhand का एक ऐसा और अनोखा खूबसूरत जिला जिसके बारे में I hope आप सभी जानते होंगे। दो हज़ार आठ सौ छियासी वर्ग किलोमीटर के क्षेत्रफल में फैले dhanbad शहर को भारत की koyla nagri के नाम से भी जाना जाता है। झारखंड के पूर्वी हिस्से में बसा dhanbad जो सिर्फ अपने कोयले खदान ही नहीं बल्कि विभिन्न प्रकार के खनिजों का भी एक बहुत बड़ा केंद्र है। इसे झारखंड की कोयला राजधानी भी कहा जाता है। दामोदर नदी के किनारे पर बसा dhanbad शहर पश्चिम बंगाल के पुरुलिया और वर्धमान से अपनी सीमा साझा करता है। इसके उत्तर पूर्व में जामताड़ा जिला, उत्तर पश्चिम में गिरिडीह और पश्चिम में स्टील सिटी के नाम से मशहूर बोकारो जिला स्थित है। तो बात करें इस शहर की जनसंख्या के बारे में तो इस शहर की जनसंख्या दो हज़ार बाईस की रिपोर्ट के अनुसार बत्तीस लाख तिरसठ हज़ार है, जो कि रांची के बाद झारखंड का दूसरा सबसे ज़्यादा आबादी वाला शहर है। लिंगानुपात के मामले में इस शहर में प्रत्येक एक हज़ार पुरुषों पर मात्र नौ सौ नौ महिलाएं हैं, जो कि झारखंड का सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला है। इस जिले में पढ़े लिखे और शिक्षित लोगों की संख्या बहुत ज़्यादा है। इस बात का अंदाज़ा ऐसे लगाया जा सकता है क्योंकि इस जिले की साक्षरता दर लगभग चौहत्तर दशमलव बावन परसेंट है। धार्मिक मामलों में इस शहर की कुल आबादी में से उन्यासी दशमलव तिरासी परसेंट हिंदू, चौदह दशमलव तिरपन परसेंट मुस्लिम, दो दशमलव तीस परसेंट क्रिश्चियन और चार दशमलव छत्तीस परसेंट अन्य आते हैं। यहाँ की आधिकारिक भाषा हिंदी है तथा यहाँ पर संथाली, खोरठा और उर्दू भाषा का भी प्रयोग किया जाता है। dhanbad शहर अपने माइनिंग्स और कोयले खदानों की वजह से पूरे विश्व भर में प्रचलित है। dhanbad के jharia coal mines में लगभग उन्नीस दशमलव चार अरब टन कोयले का भंडार है, जिसके कारण dhanbad jharkhand के साथ साथ भारत के भी अर्थव्यवस्था की रीढ़ मानी जाती है। यह जिला झारखंड राज्य के अन्य जिलों के मुकाबले सबसे ज़्यादा कोयला उत्पादन करती है। इस जिले में कुल एक सौ बीस से भी अधिक कोयले खदान मौजूद हैं।
dhanbad शहर का कोयला खदान यहाँ के स्थानीय लोगों को रोजगार का एक बेहतर अवसर प्रदान करती है। तो बात करें इस शहर की स्थापना के बारे में तो dhanbad जिले की स्थापना उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में हुई थी। इससे पहले यह मानभूम जिले का सब डिवीजन हुआ करता था। दो हज़ार उन्नीस के रिपोर्ट के अनुसार dhanbad जिला स्वच्छता के मामले में भारत का पचासवां सबसे साफ सुथरा और स्वच्छ शहर की लिस्ट में आता है। झारखंड का यह जिला फिल्म सिटी के रूप में भी अपनी पहचान बना चुकी है। इस जिले में बहुत से बॉलीवुड मूवी की शूटिंग हो चुकी है, जिसमें से गैंग्स ऑफ वासेपुर प्रमुख है। तो अब बात करते हैं इस शहर के ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में। तो यह शहर सड़क और रेल मार्ग दोनों से जुड़ा हुआ है। रेलवे की बात करें तो dhanbad शहर में स्थित dhanbad जंक्शन रेवेन्यू जनरेशन में मुंबई जंक्शन के बाद दूसरा सबसे ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट करने वाला जंक्शन है, क्योंकि यहाँ पर रेलवे के माध्यम से कोयला ढुलाई अनेक राज्यों तक होती है और यह जंक्शन झारखंड के सबसे व्यस्तम रेलवे लाइनों में से भी गिना जाता है। वायु मार्ग के लिए इस शहर में भी एयरपोर्ट मौजूद है, जो कि जी टी रोड बरवा अड्डा के पास है, लेकिन इसका उपयोग निजी कामों के लिए किया जाता है। dhanbad जिला अपने माइनिंग से नहीं बल्कि अपने खूबसूरत पर्यटन स्थलों से भी भरा पड़ा है। तो अब बात करते हैं इस शहर के कुछ महत्वपूर्ण पर्यटन स्थल के बारे में। तो इस लिस्ट में सबसे पहले नंबर पर आता है maithon dam, जो कि बराकर नदी पर बना है और इस शहर से बावन किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यह डैम दामोदर नदी घाटी निगम के अंतर्गत आता है, जहां पर भूमिगत पावर स्टेशन से बिजली भी उत्पादन किया जाता है। maithon dam एक खूबसूरत झील है जो हरे भरे जंगलों के बीच में स्थित है। इसके बाद नंबर आता है पंचेत बांध का, जो कि शहर से अड़तालीस किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और बराकर नदी पर बना है। यह डैम अपने खूबसूरत हरी भरी वादियों के बीच में स्थित झील और अपने सनसेट की वजह से प्रसिद्ध है। आप तोपचांची लेक, भटिंडा फॉल्स और बिरसा मुंडा पार्क को भी घूम सकते हैं। साथ ही साथ jharia coal mines, जो कि यहाँ का सबसे यूनिक और सबसे खूबसूरत पर्यटन स्थल है, जो कि सबसे ज़्यादा देखा और सर्च किया जाता है। तो I hope आप सबको हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा। तो फिलहाल koyla nagri dhanbad की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।